एक सवाल किसी ने पूछा है कि क्या प्लॉट की निशानदही से पहले उसकी फ़रोख्त जायज़ है? कोई ज़मीन का प्लॉट है, अब वो पेपर्स दिखा दिए उसको, लेकिन अभी जगह नहीं देखी उसने, वहाँ जा कर के साइट पर नहीं गया और यहाँ डील हो गई, तो क्या इस तरह से डील कर सकते हैं?
पेपर्स कई तरह के होते हैं। एक तो रजिस्ट्री होती है, तो रजिस्ट्री में ज़मीन का नंबर और उसकी चारों हदें लिखी रहती हैं। उससे जो लोग ज़मीन के बारे में वाकफ़ियत रखते हैं वो समझ जाते हैं कि ये ज़मीन फ़लाँ जगह पर है और उस रजिस्ट्री को ले करके उस ज़मीन पे जाके खड़े हो जाएंगे कि यही वो ज़मीन है। तो पेपर्स दे देना इस तरह के, ये गोया ज़मीन की निशानदेही कर देना है कि यही ज़मीन है। अगर उस ज़मीन पर ले जाकर नहीं दिखाया कि ये ज़मीन है, फिर भी निशानदेही हो ही जाती है। तो ये निशानदेही भी ज़मीन की ख़रीदो फ़रोख्त के लिए जायज़ व दुरुस्त है और कोई हर्ज नहीं है। और अगर ऐसा पेपर नहीं है तो कुछ पेपर्स ऐसे होते हैं कि जिनसे ये निशानदेही न हो पाती हो कि ज़मीन कहाँ है, ढूंढा करे लेकिन कुछ पता ही ना चले कि वो कहाँ है, तो ऐसे पेपर काफ़ी नहीं होंगी। और ऐसा पेपर हो जिसमें उसकी चारों हदें बयान कर दी गई हैं, ज़मीन का नंबर दे दिया गया है, तो नक्शा दे करके वहाँ पर पहुँचा जा सकता है। ये निशान, ये पेपर देना, ये ज़मीन की निशानदेही कर देना है, गोया ज़मीन की ज़मीन पर ले जाकर खड़ा कर देना है। लिहाजा उसकी ख़रीदो फ़रोख्त जायज़ व दुरुस्त है, कोई हर्ज नहीं है।
जी।